हेलो गाइस, मेरा नाम है शुभम, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। ये है मेरे पास सैमसंग की तरफ से न्यू स्मार्टफोन Samsung M02। आज की वीडियो में इसके जितने भी टिप्स एंड ट्रिप्स, जितने भी हिडन फीचर देखने को मिलते हैं वो बताने वाला हूँ, जो कि आपकी डे टू लाइफ में काफी ज़्यादा काम में आने वाले हैं। इन सभी फीचर को आप पता कर लेंगे तो अपने Samsung M02 को एक आसान तरीके से आप यूज कर पाएंगे। अगर जाना चाहते हैं Samsung M02 के सभी फीचर को तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक वॉच करते रहिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फीचर की ओर बढ़ते हैं तो वो मिलता है आपको स्टेटस बार। पहले स्टेटस बार वाले सारे फीचर मैं आपको बता देता हूँ। स्टेटस बार में पहले तो जितने भी सेटिंग पर आपको बिना सेटिंग में जाए इस पर प्रेस एंड होल्ड करेंगे तो उस फाइल को एक्सेस कर सकते हैं। किसी भी सेटिंग को, वाईफाई हो या ब्लूटूथ हो, इस पर प्रेस एंड होल्ड कीजिए और आप उस सेटिंग में चले जाएंगे। फीचर की ओर बढ़ते हैं तो वो मिलता है आपको स्टेटस बार में। जैसे स्टेटस बार को आप स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे काफी सारे आपको ऑप्शन देखने को मिले। सबसे पहले यहाँ पे एक थ्री डॉट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे बॉर्डर ऑर्डर में जाके जितने फीचर इसमें और एक्स्ट्रा देखने को मिलते थे यहाँ से ड्रैग करके एंड ड्रॉप कर लीजिए। यहाँ पे आपके यहाँ पे फीचर ऐड हो जाएंगे जितने भी इसके अंदर होंगे। ताकि मैंने फीचर अनेबल करके कई लोग बोलेंगे यहाँ पे फीचर नहीं है, आप बता रहे हैं जो। तो यहाँ पे एक फीचर देखने को मिलता है ब्लू लाइट फिल्टर। इसको अनेबल करके मतलब एक रीडिंग मोड की तरह काम करता है। आप ज्यादा स्टडी करते हो, आंखों पर ज्यादा असर ना पड़े तो इस ब्लू लाइट फिल्टर का आप यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट फीचर की बात करें तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है एक और फीचर जो थ्री डॉट के ऑप्शन पे जाते हैं और यहाँ पे देखने को मिलेगा क्विक पैनल का ऑप्शन, क्विक पैनल लेआउट। तो यहाँ पे देख सकते हैं शो ब्राइटनेस ऑन टॉप के ऊपर, ठीक है। इसे अनेबल करने के बाद देख सकते हैं मैंने अनेबल कर रखा है ऑलरेडी। तो देखते हैं यहाँ पे मुझे स्लाइड करता हूँ तो यहाँ पे ब्राइटनेस का ऑप्शन देखने को मिलता है, देखते हैं। और वैसे आप इसको ऑफ कर देंगे तो ये ऑप्शन गायब हो जाएगा। जैसे कि मैं इसको ऑफ करता हूँ और डन करता हूँ और यहाँ पे जाता हूँ ऑफ, देखते हैं ब्राइटनेस का ऑप्शन यहाँ पे गायब हो चुका है। पूरा करूंगा जब यहाँ पे ब्राइटनेस का ऑप्शन देखने को मिलता है। नेक्स्ट फीचर भी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है एक स्टेटस बार का ऑप्शन। स्टेटस बार पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखते हैं काफी सारे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो सबसे पहले आपको किस प्रकार से नोटिफिकेशन चाहिए, ऑल नोटिफिकेशन के आइकन यहाँ पे शो करना चाहिए, ये नंबर वाइज शो करना चाहिए, आप यहाँ पे कर सकते हैं। और यहाँ पे ये तो आप नॉर्मल है, आपको ऑफ करना है तो ऑफ कर सकते हैं, आपको कुछ नहीं शो करेगा। यहाँ पे आपको सीधा स्क्रॉल करना पड़ेगा। और शो बैटरी परसेंटेज पे करेंगे तो यहाँ पे आपको बैटरी परसेंटेज शो करने लगी। जैसे कि मैं इसको ऑफ करता हूँ तो बैटरी परसेंटेज नहीं दिखा रही, और शो करता हूँ तो यहाँ पे देखते हैं मेरी बैटरी परसेंटेज दिखाने लगी। तो ये एक फीचर देखने को मिलता है। इसकी तो यहाँ से आप किसी को भी यहाँ पावर ऑफ कर सकते हैं, सर्च का ऑप्शन देखने को मिलता है और यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलता है।
फीचर की बात
और यहाँ पे मैं बताता हूँ एक आपको फीचर और देखने को मिलता है फोकस मोड। फोकस मोड पे आप जैसे क्लिक करते हैं और इसको बाई चांस आपने इनेबल कर दिया, आपने स्टडी पे ध्यान देना चाहते हैं, इसको आप इनेबल करके ओके कर देंगे तो आपका फोन फोकस मोड में चला जाएगा और उतने टाइम के लिए अपने फोन को यूज नहीं कर पाएंगे, चाहकर भी आप यूज नहीं कर पाएंगे। तो इसे बोलते हैं हम फोकस मोड। तो आप इस आप किसी चीज पे आप वर्क कर रहे हैं उस पर ज्यादा ध्यान देना चाहते हैं, मेरे को लगा है कि इस फोन को यूज नहीं करना, तो फोकस मोड को आप यूज कर सकते हैं। तो ये आपको एक फोकस मोड का फीचर यहाँ पे देखने को मिल जाता है। और कुछ फीचर की बात करूँ तो यहाँ पे पिंच आउट करेंगे और होम स्क्रीन सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पे काफी सारे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले आपको ऐप ड्रॉवर चाहिए कि नहीं चाहिए, जैसे कि स्लाइड करते हैं ऊपर की तरफ तो उस प्रकार से मुझे होम स्क्रीन देखना चाहिए, ऐप ड्रॉवर नहीं दिखना चाहिए, जैसे कि सारा सिर्फ होम स्क्रीन ही होना चाहिए, या तो ये आप कर सकते हैं, मुझे दोनों ही चाहिए तो मैंने दोनों सेलेक्ट कर रखा है। और यहाँ पे होम स्क्रीन की लेआउट की किस प्रकार से रखना है, इस प्रकार से करूंगा तो यहाँ पे एक रो के अंदर जितने भी एप्लीकेशन होगा वो यहाँ पे आप कस्टमाइज कर सकते हैं अपने हिसाब से। ऐप स्क्रीन गाइड मतलब ये सारे अपने एक लाइन के अंदर कितने ऐप्स को रखना चाहते हैं, ये सारा कुछ यहाँ पे आप कस्टमाइज कर सकते हैं। तो हालांकि मैं फिलहाल नॉर्मल कर लेता हूँ, फिलहाल के लिए मुझे नहीं चाहिए। और यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलता है ऐप्स बटन का, इसे आप अनेबल कर देते हैं और ओके कर देते हैं तो यहाँ पे एक देखते हैं आइकन, इस प्रकार का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, मतलब ऐप ड्रॉवर को खोलने के लिए एक अलग से सेपरेट बटन आ जाएगा। और यहाँ पे होम स्क्रीन की सेटिंग पे जाता हूँ तो यहाँ पे इसे ऑफ कर देंगे तो ये आपका रिमूव हो जाएगा, देख सकते हैं आपका रिमूव हो चुका है। और यहाँ पे आपको सीधा स्लाइड करना पड़ता है, ठीक है, इस प्रकार से। और यहाँ पे देखते हैं और भी फीचर आपको देखने को मिलते हैं, और भी दिखाता हूँ। यहाँ पे देखते हैं, मैं जाता हूँ नीचे की और यहाँ पे लॉक स्क्रीन, होम स्क्रीन को लॉक कर देंगे तो किसी भी ऐप को लॉक इधर से ड्रैग नहीं कर पाएगा। तो ये छोटा मोटा फीचर आपको देखने को मिलता है। नेक्स्ट फीचर की ओर बढ़ते हैं तो वो मिलता है आपको यहाँ पे देखते हैं add home, add apps to home screen. जितने भी एप्लीकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड करेंगे वो होम स्क्रीन पे आपके ऑटोमेटिक ऐड होते जाएंगे। वैसे तो ऐप ड्रॉवर के अंदर होते हैं, होम स्क्रीन पे ऐड होने लग जाएंगे। और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है swipe down to notification panel. इसे एनेबल करने के बाद आप स्वाइप करेंगे तो यहाँ पे आपका नोटिफिकेशन पैनल खुलेगा, अदरवाइज उसको ऑफ कर देंगे तो वहां पे आपका क्या खुलेगा, दिखा देता हूँ आपको, यहाँ पे करता हूँ और यहाँ पे स्वाइप करता हूँ इस प्रकार से, तो आपका ये देखते हैं ऐप ड्रॉवर खुलता है। तो इस प्रकार से आप जो भी आपको सेट बैठता है वो यहाँ पे आप कस्टमाइज कर सकते हैं। स्वाइप डाउन तो नोटिफिकेशन पैनल हो ही चुका और rotate landscape in home screen को भी यहाँ पे लैंडस्केप में आप कर सकते हैं। इस प्रकार से करता हूँ तो भैया ये भी आपका लैंडस्केप में चला जाएगा। तो ये एक फीचर आपको यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हैं। और एक महत्वपूर्ण फीचर यहाँ पे आपको देखने को मिलता है जो कि हाइड ऐप का ऑप्शन है। किसी भी ऐप को आप हाइड कर सकते हैं, जैसे कि मैंने ऑलरेडी अमेज़न को हाइड कर रखा और ऐप लॉक भी लगा रखा है। ऐप लॉक कैसे लगाते हैं वो भी आगे वीडियो में बताऊंगा यार, ऐसी बात नहीं। अब देखते हैं यहाँ पे अमेज़न कहीं नहीं देखने को मिलता, उसको देखने के लिए मुझे यहाँ पे सर्च बार पे अमेज़न सर्च करना पड़ेगा जब भी दिखाएगा, अदरवाइज वो हाइड हो रखा है। और वहीं से आप अनहाइड कर सकते हैं, पिंच आउट कीजिए और होम स्क्रीन में जाइए तो आप उसको अनहाइड कर सकते हैं। तो वो भी मिलता है आपको सेटिंग में। जैसे मैं सेटिंग में जाता हूँ भैया, सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, यहाँ से काफी सारी चीजें आप कस्टमाइज कर सकते हैं, स्मार्ट अलर्ट, ये सारे फीचर आप देख लेना। तो यहाँ पे हम चलते हैं नोटिफिकेशन के अंदर, तो शायद तो मेरे ख्याल से कुछ नहीं होगा नोटिफिकेशन। तो आप स्टेटस बार में यहाँ पे बैटरी परसेंटेज वाला आप बंद करना चाहते हैं तो यहाँ से भी आप ऑफ कर सकते हैं। Don't disturb me mode यहाँ पे डीएनडी मोड लगा सकते हैं, जो कि सभी फोन में पाया जाता है। अब हम चलते हैं डिस्प्ले के अंदर। डिस्प्ले के अंदर हमारा एक डार्क मोड का फीचर देखने को मिलता है न्यू लेआउट के साथ, देख सकते हैं। अब इस पर क्लिक करता हूं तो आपका फोन डार्क मोड में चला जाएगा। देखते हैं थोड़ा सा टाइम लगाता है क्योंकि उसका प्रोसेसर काफी था पुराना यार, तो इंस्टेंट नहीं करता, तो आपकी सारी चीजें डार्क मोड में चली जाएगी, जिससे बैटरी भी थोड़ी कम कंज्यूम होगी। तो इस प्रकार से आपको डार्क मोड का फीचर यहाँ पे देखने को मिल जाता है। और देखते हैं डिस्प्ले में जाता हूँ और यहाँ पे आपको डार्क मोड का सेटिंग का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। अब अप्लाई टू वॉलपेपर, वॉलपेपर भी आपका डार्क होना चाहिए तो वो भी आप कर सकते हैं, तो वॉलपेपर भी आपका थोड़ा मोड डार्क हो जाएगा। शेड्यूल लगा सकते हैं कितने बजे से कितने बजे तक आपका डार्क मोड ऑटोमेटिक अनेबल हो जाना चाहिए, और यहाँ पे सारे कुछ आप कर सकते हैं यार। तो फिलहाल के लिए मैं लाइट मोड पे कर देता हूँ यार, तो लाइट मोड हमारा अनेबल हो चुका है। और यहाँ पे brightness, automatic brightness, outdoor mode की ब्राइटनेस, और यहाँ पे ब्लू लाइट फिल्टर मैंने ऑलरेडी बता दिया जो कि टोगल में आपको देखने को मिलता है।
अगले फीचर की ओर बढ़ते हैं तो वो मिलता है आपको यहाँ पे नेविगेशन बार का ऑप्शन। नेविगेशन बार के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे काफी सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। अब देखते हैं कई लोगों की आदत होती है कि हमें इस प्रकार से इधर से बैक करना है, तो इस प्रकार से अपने जो कि इसकी जो नेविगेशन बार है उसको मिरर कर सकते हैं। इस प्रकार से इस साइड रखना है बैक का बटन या उस साइड रखना है। तो जो मेरे को ये साइड बैठता है तो मैंने इस प्रकार से रख रखा है। आपके पास कोई पुराना मोबाइल होगा तो उस प्रकार का आपको सेट होगा, तो इस प्रकार से आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो ये सारे फीचर आपको मिलता है डिस्प्ले मोड के अंदर। अब यहाँ पे लॉक स्क्रीन पे जाता हूँ तो यहाँ पे भी काफी सारे आपको फीचर देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे क्लॉक स्टाइल को आप चेंज कर सकते हैं लॉक स्क्रीन के ऊपर। देखते हैं क्लॉक स्टाइल आपको किस प्रकार से चाहिए, इस प्रकार से या इस प्रकार से, जितने जिस प्रकार का आपको चाहिए आपका लॉक स्क्रीन पे यहाँ पे चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो ये काफी इंटरेस्टिंग फीचर आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे कलर्स भी आप चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से, तो वो आप देख लेना यार कलर आपको चेंज करना है कि नहीं चेंज करना। और यहाँ पे हम चलते हैं और भी फीचर की ओर, तो तो वो काफ़ी ज़्यादा कमाल का फीचर है यार। ये फीचर आपको मेरे ख्याल से पसंद आ जाएगा। जैसे कि आपको कुछ भी लिखना है यहाँ पे, मान लीजिए मैं लिख देता हूँ शुभम, तो S H U B H A M, ठीक है। तो यहाँ पे मैं डन कर देता हूँ और अपने लॉक स्क्रीन पे जाता हूँ तो यहाँ पे मेरे लॉक स्क्रीन पर नाम लिखा आएगा शुभम, देख सकते हैं यहाँ पे और लॉक स्टाइल भी चेंज हो चुका है जो कि मैंने चेंज किया था। तो इस प्रकार से अपने लॉक स्क्रीन पे अपना नाम भी लिख सकते हैं इसके अंदर, जो कि काफी इंटरेस्टिंग फीचर आपको देखने को मिलता है। और कुछ फीचर की चलते हैं तो बैक चलते हैं। यहाँ पे लोकेशन सिक्योरिटी ये सभी मोबाइलों के अंदर पाए जाते हैं, तो ये कुछ आपको नया फीचर नहीं देखने को मिलता। यहाँ पर डिजिटल वेलबींग का एक फीचर देखने को मिलता है जिसमें सारा कुछ बताता है आपने कितने चीज़ पे कितना टाइम स्पेंड किया। जैसे कि बता रहा मैंने पबजी में इकतालीस मिनट स्पेंड किया और कितनी बार फ़ोन को लॉक अनलॉक करते हो ये सारा कुछ आपको बताएगा। कितनी ऐप से किस किस ऐप से कितनी नोटिफिकेशन आ रही है, सारा डाटा आपको यहाँ पे शो करता है। एक एक डिटेल आपको बता देगा आपको डिजिटल वेलबींग। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर आपको देखने को मिलता है। वर्क टाइम, मी टाइम सारा कुछ आप लगा सकते हैं। तो यहाँ पे आप इसी से आप फोकस मोड को भी यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर देखने को मिलता है डिजिटल वेलबींग वाला फीचर। और कुछ फीचर की बात करूँ तो यहाँ पे एडवांस फीचर में आपको देखने को मिलता है। एडवांस फीचर में जाएंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा लॉक एंड मास्क ऐप्स। अब कई लोग बोलेंगे ये हमारे में ऑप्शन नहीं है, तो इसको अनेबल करना पड़ता है, आपके मोबाइल में ये नहीं होगा। सैमसंग m02 ही है, मैं इसको अनेबल किया। सिंपली आपको क्या करना पड़ेगा, अपने गैलेक्सी स्टोर में जाके, अपने देख सकते हैं इस गैलेक्सी स्टोर में जाके आपको एक ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी जो इनका खुद का है, जो कि आपको मैं दिखा देता हूँ, जिसका नाम है एस सिक्योर। इसको आपको डाउनलोड कर लेना है, इसको फोकस कर लीजिए, फोकस करके दिखा दिया। एस सिक्योर को आपको डाउनलोड करना है जो कि इनका खुद की एप्लीकेशन है। डाउनलोड करके ओपन करके उसको बैक कर दीजिए और उसके बाद आपके सेटिंग के अंदर ये फीचर आ जाएगा, अपने ऐप में लॉक लगा सकते हैं। जी हाँ, आप करके देख सकते हैं। ट्राई एस सिक्योर को गैलेक्सी स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, उसके बाद आपके फ़ोन के अंदर ये ऑप्शन आ जाएगा जिस पे भी ऐप को ऐप लॉक लगाना है तो यहाँ से आप आसानी से उसको लगा पाएंगे। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर है, देख सकते हैं, मैं भी यूज कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छी बात हो जाती है कि उनकी खुद की एप्लीकेशन से आप लगा सकते हैं, हालांकि इनबिल्ट नहीं दिया ताकि फ़ोन थोड़ा अच्छी तरीके से चले। अब यहाँ पे गेस्चर का ऑप्शन देखने को मिलता है आपको, स्मार्ट अलर्ट, इजी म्यूट, अपने फेस जैसे ही हटाएंगे तो ऑटोमेटिक म्यूट हो जाएगा आपकी फ़ोन। डबल टैप टू यहाँ पे बैकअप का ऑप्शन देखने को मिलता है, अपने फ़ोन में डबल टैप करेंगे तो यहाँ पे बैकअप हो जाएगी आपकी स्क्रीन।
तो ये काफ़ी अच्छा फीचर देखने को मिलता है। स्मार्ट अलर्ट, यहाँ पे बहुत सारे फीचर आपको देखने को मिल जाते हैं। तो इन फीचर का आप यूज करना चाहते कर सकते हैं। और यहाँ पे रेड्यूस एनिमेशन का ऑप्शन देखने को मिलता है, जिस पे भी आपकी सेटिंग पर क्लिक करते हैं तो एनिमेशन देखने को मिलता है, सेटिंग घूम रही है, तो उसको आप ऑन ऑफ कर सकते हैं यहाँ से। नेक्स्ट फीचर यहाँ पे आपको देखने को मिलता है एक पैनिस बटन का ऑप्शन। पैनिस बटन में जाएंगे, इसको ऑन कर देंगे और जो भी आपने नंबर सेलेक्ट किया है, जिस नंबर पे आप मैसेज भेजना चाहते हैं, अपने तीन बार ही अपने वॉल्यूम तीन बार बटन दबाएंगे लगातार तो ऑटोमेटिक उस पर वो चला जाएगा, मतलब मैसेज चला जाएंगे कि वो आप इमरजेंसी में हो, उसकी सहायता कर दीजिए। तो यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है, तीन बारी आप पावर की को तीन बार लगातार प्रेस कीजिए और जो आपने नंबर सेलेक्ट किया उसके पास ऑटोमेटिक वो मैसेज चला जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलता है साइड की का ऑप्शन। साइड की का ऑप्शन काफी अच्छा है, जैसे कि वॉल्यूम अप एंड डाउन को कई बार दो बार प्रेस करते हैं तो कैमरा ओपन हो जाता है। तो यहाँ पे आप इसको कस्टमाइज भी कर सकते हैं, जो भी ऐप आपको रखनी है वो यहाँ पे आप रख सकते हैं, ठीक है। ओपन में जाके यहाँ पे जो भी ऐप आप सेलेक्ट करना चाहते हैं, डबल क्लिक पे अमेज़न खुलना चाहिए या क्या खुलना चाहिए, तो वो आप यहाँ पे आसानी से कर सकते हैं। ये भी आप इसमें कस्टमाइजेशन दी गई है। नेक्स्ट फीचर की ओर बढ़ते हैं तो वो मिलता है आपको यहाँ पे पावर मोड का ऑप्शन। आपकी बैटरी कम है या आपकी बैटरी बहुत ज़्यादा कम है तो पावर मोड का यूज कर सकते हैं। जितने भी एप्लीकेशन बैक में चल रही होती है ऑटोमेटिक, जो आपको पता नहीं होता, तो इस प्रकार से सभी को ऑफ कर देगा और डायरेक्ट आपकी बैटरी बचाएगा, जिसमें आप लंबे समय तक अपनी बैटरी को चला पाओगे। तो ये फीचर आपका एक देखने को मिलता है। और वॉलपेपर के अंदर भी एक ऑप्शन देखने को मिलता है, जैसे भी कोई भी वॉलपेपर अप्लाई कर सकते हैं, माई वॉलपेपर गैलरी में जाके और अप्लाई डार्क मोड ऑप्शन कर देंगे तो वो डार्क मोड में आपका वॉलपेपर भी चला जाएगा थोड़ा बहुत, ठीक है। तो ये कुछ फीचर देखने को मिलता है। और एक फीचर यहाँ पे और देखने को मिलता है, एजिबिलिटी के ऑप्शन में आप जैसे जाएंगे, एजिबिलिटी के ऑप्शन में जाने के बाद एडवांस सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पे मिलेगा एक फ्लैश नोटिफिकेशन का ऑप्शन। कोई भी नोटिफिकेशन आए, आप चाहते हैं कि यहाँ पे फ्लैश ऑटोमेटिक यहाँ पे फ्लिकर हो तो वो इसमें अनेबल हो जाएगा, जिससे आपको पता लग जाएगा हमारे मोबाइल के अंदर एक नोटिफिकेशन आ रही है। तो ठीक है, इस प्रकार से आप कर सकते हैं, प्रीव्यू देख सकते हैं आप यहाँ से, ठीक है। तो हम इसे ऑफ करते हैं। तो फिलहाल के लिए आपको देखने को मिलता है आपके फोन के अंदर फ्लैश वाला एक फीचर। यहाँ पे इसको कस्टमाइज भी कर सकते हैं, दस सेकेंड बीस सेकेंड जितने भी आपको रखने हैं वो यहाँ से आप कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखते हैं स्लाइड अप वॉल्यूम अप की, ये भी आप कर सकते हैं। आपका देखते हैं स्लाइड करने पे एलिजिबिलिटी, ये आप आप उनको जो भी सेट करना है वो यहाँ से आप इसके अंदर कर सकते हैं।
कर सकते हैं।
तो वो मिलता है वो कैमरा के अंदर। कैमरा के अंदर आप क्लोज फोटो लेने थे, क्लोज फोटो के अंदर एक अच्छी फोटोग्राफी करना चाहते हैं तो इसमें माइक्रो मोड का ऑप्शन देखने को मिलता है, जो कि एक अच्छी डिटेलिंग आपको देगी। देख सकते हैं, एक देखते हैं कितनी बढ़िया आपको क्वालिटी देती है। एक क्लोज रेंज के अंदर आपको एक फोटो लेनी है तो वो यहाँ पे आप ले सकते हैं माइक्रो शॉट के थ्रू। और नेक्स्ट फीचर आपको देखने को मिलता है गैलरी के अंदर। गैलरी के अंदर काफी अच्छी अच्छी चीजें आपको देखने को मिलती है। जैसे मैं यहाँ पे गैलरी में जाता हूँ और गैलरी में जाने के बाद यहाँ पे थ्री डॉट पे जाता हूँ तो यहाँ पे सबसे पहले क्रिएट गिफ इमेज कर सकते हैं। मान लीजिए इन फोटो का आपको गिफ इमेज बनाना है तो क्रिएट एक गिफ कर देगा और एक छोटी सी गिफ बना के आपको दे देगा भैया। तो इस प्रकार से आप कोई भी गिफ्ट बना सकते हैं, जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर आपको देखने को मिलता है। फिलहाल के लिए मैं इसको डिस्कार्ड कर देता हूँ।
तो इस प्रकार से अपने फ़ोन के अंदर इनबिल्ट गिफ इमेज का ऑप्शन देखने को मिलता है, स्लाइड शो का ऑप्शन देखने को मिलता है। कोई भी फोटो आपने डिलीट कर दिया है तो यहाँ से आप उसे रिकवर भी कर सकते हैं। जी हाँ, ये काफ़ी अच्छी बात हो जाती है, तीस दिन के अंदर अपनी फोटो को रिकवर कर सकते हैं, आपने कोई भी फोटो डिलीट कर दी है तो। तो इसमें यह फीचर इनबिल्ट देखने को मिलता है। शेयर, फोटो को एडिट करने का भी ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है।
की ओर बढ़ते हैं।
तो वो काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर है, अपने लाइटिंग को अनेबल कर सकते हैं, लेकिन वो ठीक तरह से अभी वर्क नहीं करता। लेकिन आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी, ऑलवेज ऑन एज का ऑप्शन। आप में बता देना ये वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा। इस एप्लीकेशन को अपने गूगल प्ले स्टोर से या गैलेक्सी स्टोर से आपको डाउनलोड कर लेना है। इसको एग्री करते ही जैसे इस प्रकार से करेंगे, एग्री में जाने के बाद पहले मेन सेटिंग में जितनी भी परमिशन मांगे वो आप यहाँ पे आप कर देना, पहले मैंने ऑलरेडी दे रखा है। उसके बाद आपको जाना है लाइटिंग सेटिंग के अंदर। लाइटिंग सेटिंग में जाने के बाद आपको अनेबल लाइट कर देना है, ठीक है। इसमें आपको कस्टमाइजेशन देखने को मिलेगा। सबसे पहले यहाँ पे रेगुलर कॉर्नर कर देना है। अनेबल लो में जाएंगे तो यहाँ पे देखते हैं मैनुअली कर देना और यहाँ पे we type आपको कर देना है। और ये सारी कुछ आप सेटिंग देख लीजिए जो मैंने कर रखी है, और सेंटर में कर दीजिए, और थिकनेस में यहाँ पे देखते हैं ट्वेंटी थ्री कर दीजिए, और ये यहाँ पे आपको आपको कर देना है एंड स्क्रीन ऑफ और अराउंड नोच ओनली आपको सिलेक्ट करके रखना है। और यहाँ पे आपको ये सिलेक्ट करके रखना है स्टेबल। स्टेबल के बाद यहाँ पे लाइटिंग मोड में जाएंगे तो ये मैंने ऑलरेडी सिलेक्ट कर रखा है, और यहाँ पे वन कलर सिलेक्ट कर लेंगे, लाइटिंग इफेक्ट ग्लो कर लीजिए आप, ठीक है। और एज स्पीड आपको कुछ इस प्रकार दे। उसके बाद सेव कर लीजिए। सेव करने के बाद आप प्रीव्यू के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे बैक जाते हैं, और यहाँ पे कोई स्टाइल मारना है आपको तो काफ़ी अच्छी चीज़ आपको देखने को मिलती है यार। प्रीव्यू के अंदर जाएंगे तो कुछ इस प्रकार का आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। ये मैंने क्लॉक भी मैंने सेट की है, जो कि बता देता हूँ किस प्रकार से सेट की है, तो यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ मैं। तो यहाँ पे एक्स्ट्रा वीडियो में जाके यहाँ पे आपको क्लॉक का स्टाइल देखने को मिलेगा, इसे इनेबल कीजिए, जो भी आपको स्टाइल रखनी है क्लॉक की वो यहाँ पे आपको चेक करके और सेव कर दीजिए और प्रीव्यू में जाइए और कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिलता है। हालांकि कई ठीक तरीके से वर्क नहीं करता, लेकिन आप बता देना आप में वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर भी आपको ये देखने को मिल जाता है। तो ये कुछ आपको देखने को मिलता है सैमसंग एम जीरो टू के tips and tricks. Tricks and tips का एक फीचर और बताना भूल गया, जिसमें ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर भी देखने को मिलता है। थ्री डॉट में जाएंगे और सेटिंग में जाएंगे, सेटिंग में जाएंगे यहाँ पर रिकॉर्डिंग कॉल का ऑप्शन देखने को मिलेगा। ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग करेंगे तो आप ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्ड कर पाएंगे। जी हाँ, इनबिल्ट फीचर देखने को मिलता है, कोई भी थर्ड पार्टी ऐप की जरूरत नहीं पड़ती। तो उस लाइट को अनेबल करने के लिए एक ऐप डाउनलोड करनी पड़ती है आपको। तो उम्मीद करता हूँ आज वीडियो पसंद आई, पसंद आई तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, take care and good bye.